एक ब्रामन का लड़का विनाइक जी माहराज की खूप सेवा पाट पूजा पाट किया करता था उसकी माँ उससे बहुत लड़ती और कहती ये सेवा पूजा छोड़ और कुछ काम दंदा कर ले सेवा पूजा काम नहीं आएगी रोज जगड़ा होता एक दिन लड़का विनाइक जी का नाम लेकर घर से निकल गया और सोचा आज तो विनाइक जी माहराज से मिलकर ही इसका उपाई पूचूंगा तब भी घर वापिस आऊंगा लड़का भयानक जंगल में पहुँच गया विनायक जी माराज ने सोचा ये मेरा नाम लेकर घर से निकला है इसे बाग बगेरे न खा जाए इससे तो बचाना ही पड़ेगा बूड़े भ्रामन का वेस धरकर विनायक जी आए और बोले लड़के कहा जा रहा है लड़का बोला विनायक जी के पास जा रहा हूँ विनायक जी बोले कहा मिलेंगे तो लड़का बोला जहां पर भी मिले वही जाऊंगा पर जाऊंगा जरूर विनायक जी उसके पण से बहुत परभावित हुए उसको दर्सन दिये और बोले मैं ही विनायक हूँ बोल क्या चाता है कुछ मांग ले लड़का बोला मैं तो मांगना ही नहीं जानता क्या मांगू तो विनायक जी बोले फिर यहां क्यों आया है तो लड़का सोच विचार के बोला गोडो और लगाम मांगू, पूछो गजराज को, महल मांग के मालिया मांगू, डोलो हिंगराज को, पुर्षन वाली एसी मांगू, जाने फूल गुलाब को, विनायक जी बोले, लड़के तू तो बहुत चतुर निकला, अंजान बनकर सब कुछ मांग लिया, पर कोई बात न एसा ही हो जाएगा, लड़का वापस घर आया, तो देखा, पींडे पर एक छोटी सी दूलन बैठी थी, घर में बहुत सारी धन दोलत, हाती घोडा लाव लसकर हो गए, लड़का अपनी मां से बोला, देखो मा, इतना परताब है मेरे विनायक जी माराज का, ये सब उन्हो ने ही दिया है, मा बहुत परसन हो गई है विनायक जी माराज, जैसा आपने उस लड़के को दिया, वेसे सब को देना, सब की मनों कामनाए पूरी करना, कहानी सुनने वाले, हुकारा वनने वाले, सब के भंडार भरे रखना, सब की आसिरवात बनाए रखना, तो बोलो गण ने जी माराज की जे हो